ये वीडियो में हम CPM Work करने या फिर आप वॉच टाइम करना चाहते हो तो ऐसा RDP आज के इस वीडियो में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट क्रिएट करना सिखाने वाला हूं। जी दोस्तों, एक ऐसा RDP सोलह जीबी रैम चार सीपीयू कोर का RDP बिना कोई पैसा खर्च किया आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। कैसे कैसे आपको क्या करना है सब कुछ आपको बताता हूँ। वीडियो को लास्ट तक बने रहना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको बता दूं RDP होता क्या है। तो गाइस RDP जो हमारा एक ये कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर के अंदर और भी हम मल्टीपल कंप्यूटर यूज कर सकते हैं, उसे बोलते हैं RDP. जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास ऑलरेडी एक RDP है, ये मेरा कंप्यूटर है ऑलरेडी। इस कंप्यूटर के अंदर एक और मेरा कंप्यूटर ओपन हो चुका है। तो ये होता है RDP. इसको कैसे क्रिएट करना है और कैसे इसका यूज करना है सब कुछ आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसको यूज करने के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, आपके जो स्टार्ट मेन्यू है कंप्यूटर में उसमें जाना है और यहाँ पे आप RDP सर्च करोगे। यहाँ पे जैसे ही आप RDP लिखोगे तो आपके सामने ये आ जाएगा remote dextop connection. इसको ओपन करना है आपको। इसमें गाइज आपको एक आईपी डालना होता है और ये आईपी आपको कैसे क्रिएट करना है, इसका पासवर्ड भी क्रिएट करना है। और जैसे ही आप कनेक्ट बटन पे क्लिक करोगे गाइज आपका जो RDP होगा वो कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी देख सकते हो मेरा जो एक RDP यहाँ पे लॉग्ड इन है। तो आज के इस वीडियो में आपको मैं यही बताने वाला हूँ कि RDP आप कैसे क्रिएट कर सकते हो और ऐसा RDP सोलह जीबी रैम चार सीपीयू कोर बिना कोई पैसा खर्च किए, और चाहे तो उससे आप वॉच टाइम भी कर सकते हो और CPM तो आप कर ही सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइज आपको अपना क्या करना है, ब्राउजर को ओपन कर लेना है। मैंने लिखा Microsoft Azure free RDP या Microsoft Azure free RDP click करके सर्च करोगे, यहाँ पे देख सकते हो create Azure free account today. तो दोस्तों इस पे आपको क्लिक करना है, जो पहला वेबसाइट आपके सामने ओपन हो। चलिए मैंने इसको ओपन किया। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले गाइस यहाँ पे आपको स्टार्ट फ्री पे क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टार्ट फ्री पे क्लिक करोगे, आपको पे एज you go पे क्लिक नहीं करना, स्टार्ट फ्री पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट फ्री पे क्लिक करोगे तो गाइस यहाँ पे एक और न्यू इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों आपके पास ऑलरेडी कोई माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है तो आप उसको साइन इन करके उसी पर RDP क्रिएट कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो गाइज आपको यहाँ पे एक नी, नीचे ऑप्शन मिलेगा क्रिएट वन का। सिंपल से आपको क्रिएट वन पे क्लिक करना है और आपको एक ईमेल यहाँ पे डालना है, अपना एक मेल आईडी यहाँ पे यूज करना है। यहाँ पे देख सकते हो मैं क्रिएट ए न्यू अकाउंट पे क्लिक करूंगा, आ, तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक मेल आईडी डालने का ऑप्शन आ गया है। एक मेल आईडी यहाँ पे आपको डाल लेना है। सो गाइस मेल आईडी मैंने डाल दिया। सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड सेलेक्ट करना है। ध्यान रहे आपका मेल आईडी का पासवर्ड और आपका जो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट का पासवर्ड सेम नहीं रखा जा सकता, तो यहाँ पे आपको पासवर्ड डिफरेंट चेंज चूज करना होगा। चलिए यहाँ पे मैं डिफरेंट पासवर्ड यहाँ पे डाल लेता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद गाइस आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम और लास्ट नेम देना है। नेम और सरनेम डालने के बाद नेक्स्ट कर देना है आपको। और इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कंट्री रीजन में आपको कंट्री सेलेक्ट करना है, जिस भी कंट्री से आप बिलोंग करते हो। तो यहाँ पे हम इंडिया से बिलोंग करते हैं, इंडिया ऑलरेडी सेलेक्टेड है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ। डेट ऑफ बर्थ वगैरह डालने के बाद सिंपल से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना। अब दोस्तों जो आपका मेल आईडी होगा उस मेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन कोड गया होगा, उस कोड को यहाँ पे आपको फिल करना है। चलिए कोड हम डाल रहे हैं।
दोस्तों ये कोड डालने के बाद नीचे आपको चेक बॉक्स में क्लिक करना है और इसके बाद आपको अगेन नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर उनको सक्सेसफुली वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे इस पजल को आपको सेव करना होगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देख सकते हो इसमें आपसे जो है इस पजल को सॉल्व कर, सॉल्व करना है और यहाँ पे बोला है pick the image strip shape and the checkered shape. जिस तो यानी कि ऐसे इमेज को आपको क्लिक करना है इनके आकार पर लाइन हो और चेकर्ड यानी कि चेक चेक शेप्ड हो। तो यहाँ पे देख सकते हो पहला जो इमेज है हमारा इसमें लाइन भी है और चेक भी है। दूसरा जो इमेज है इसमें हमारा लाइन ही लाइन है, तो ये हमको चेक ये इसमें ये क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके सामने फिर से आ जाएगा, ऐसे दस स्टेप आपको कंप्लीट करना होगा। चलिए हम कर लेते हैं। सो गाइस जैसे ही आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो, आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट इंटरफेस यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पे देख सकते हो गाइज इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे योर प्रोफाइल को आपको कंप्लीट करना होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, जिस भी कंट्री से आप बिलोंग करते हो वो कंट्री सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका फर्स्ट नेम, उसके बाद आपका मिडल नेम और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ईमेल एड्रेस जो आपका था वही। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है। जो मोबाइल नंबर आपके बैंक में रजिस्टर्ड है वो वाला मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे दोस्तों आपको फिल करना होगा। चलिए सारे डिटेल हम फिल कर लेते हैं। ऑर्गेनाइजेशन में डब्ल्यू एच ओ आप डाल सकते हो। एड्रेस लाइन वन में आपको अपना एड्रेस डालना है। एड्रेस लाइन टू में आप अपना सेम एड्रेस डाल सकते हो। एड्रेस लाइन थ्री ऑप्शन वाला छोड़ सकते हो। एक ही लाइन में आप अपना एड्रेस डालना चाहते हो डाल सकते हो। यहाँ सिटी में आपको अपना सिटी सेलेक्ट करना है, जिस भी सिटी से आप बिलोंग करते हो। स्टेट आपको सेलेक्ट करना है जिस भी स्टेट से हो, और आपका पोस्टल कोड में अपना पोस्ट कोड डालना है। तो चलिए ये सब डिटेल मैं फिल कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस प्रोसेस बताते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो आपसे जो एक यहाँ पे कट कराएगा आपका वीज़ा का क्रेडिट कार्ड हो या फिर मास्टर कार्ड हो, उससे कोई भी नो ऑटोमेटिक चार्ज यहाँ पे नहीं कट किया जाएगा। यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पर हमको एक कार्ड ऐड करना होगा वीज़ा का या फिर मास्टर कार्ड का। चलिए ये सारे डिटेल कंप्लीट करते हैं, उसके बाद का प्रोसेस आपको बताते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं अपना डिटेल फिल कर देता हूँ। देख सकते हो मैंने सारे डिटेल्स फिल कर लिए हैं और जो मोबाइल नंबर डाला है इस पर एक ओटीपी जाएगा। तो इसके लिए आपको यू यहाँ पे आपको टेक्स्ट मी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जो हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर यहाँ पे डाला है बैंक से रिलेटेड, उस पर एक ओटीपी गया, वो ओटीपी यहाँ पे हमको डालना है। चलिए वो ओटीपी मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। सो गाइज ओटीपी हमने डाल दिया है और ओटीपी डालने के बाद गाइज नीचे आपको क्या करना है, वेरीफाई कोड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई कोड पे क्लिक करोगे हमारा जो कोड है वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद गाइज नीचे आना है आपको आई अंडरस्टूड और आई अंडरस्टूड इन दोनों पे चेक बॉक्स में टिक करके आपको गाइज नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब गाइज जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। मैं यहाँ पे आप देख सकते हो we accept the following card. यहाँ पर आपको एक वीजा कार्ड ऐड करना होगा या फिर आपके पास मास्टर का कार्ड है तो मास्टर कार्ड आप यूज कर सकते हो। और यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, यहाँ पे आप देख सकते हो नो ऑटोमेटिक चार्ज। दोस्तों यहाँ पर आप इस कार्ड के थ्रू वेरीफाई करोगे तो तेरह हजार रुपये का क्रेडिट यहाँ आपको फ्री मिलेगा। इस क्रेडिट को आप RDP वगैरह और भी कोई सर्विस इनका यूज करना चाहते हो उसमें खर्च कर सकते हो तीस दिन तक। तो यहाँ पर मैं एक वीजा का कार्ड ऐड करने वाला हूँ और वीजा कार्ड ऐड करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट प्रोसेस आपको बताते हैं क्या करना है। चलिए आपके पास कोई वीजा का या मास्टर कार्ड का कार्ड है तो उसे आप यूज कर सकते हैं। डिटेल भी डाल दिया है। उसके बाद गाइज आपको नीचे साइन अप बटन मिलेगा, सिंपल से आपको साइन अप बटन पे क्लिक करना है। जैसे गाइज आप साइन अप पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको जो है पेमेंट प्रोसेस की तरफ लेकर जाएंगे। लेकिन पेमेंट प्रोसेस में दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आपका दो रुपये का चार्ज लगने वाला है, वो भी वेरिफिकेशन चार्ज लगेगा। मे बी वो पैसा जो आपका दो रुपये लगेगा वो भी आपका अकाउंट में वापस आ जाएगा। तो ये जो कार्ड यहाँ पे ऐड किया सिर्फ वेरिफिकेशन के लिए ऐड किया। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सिर्फ दो रुपये के लिए चार्ज लगेगा, जो कि हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया। चलिए वो यहाँ पे फिल कर लेते हैं। सो गाइज ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे जाएगा जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा। और यहाँ पे देख सकते हो your payment request is being process. जी हाँ दोस्तों, हमने ओटीपी डाल के अपना जो है सबमिट कर दिया है और पेमेंट प्रोसेस हमारा हो रहा है। जैसे ही आप ओटीपी डाल के सबमिट करोगे ऐसा एरर आपके सामने आ सकता है, check with your bank, your bank could not authorise this payment. जी हाँ दोस्तों, ऐसा अगर आपके सामने आ रहा है तो ये प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आप चाहें तो इसे अपने टोल फ्री नंबर बैंक में कॉन्टैक्ट करके इसे सॉल्व कर सकते हो, या फिर आप इंटरनेट बैंकिंग यूज करते हो तो उसके थ्रू भी कर सकते हो। चलो मोबाइल के स्क्रीन पर चल के आपको बताता हूँ इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप इसको कैसे फिक्स करेंगे।
सो गाइज मैं आ चुका हूँ मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर और गाइज यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको अपना इंटरनेट बैंकिंग ऐप ओपन करना है। अगर एसबीआई यूज़ कर रहे हो तो एसबीआई, अगर आप एचडीएफसी का यूज़ कर रहे हो तो एचडीएफसी। यहाँ पे मैंने अपना इंटरनेट बैंकिंग ओपन कर लिया है और ये करने के बाद गाइज यहाँ पे सिंपल से आपको क्या करना है, अपने प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद यहाँ पे आपको पे पे क्लिक करना है और इस पे जाने के बाद गाइज यहाँ पे आपको कार्ड में जाना है और कार्ड में जाने के बाद गाइज यहाँ पे आपको और ऑप्शंस आएंगे। तो यहाँ पे आपको जो कार्ड होगा उस कार्ड पे आपको क्लिक करना है। ये हमारा कार्ड है, इस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आपको शो मोर पे क्लिक करना है, कस्टमाइज का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। अगर आप एचडीएफसी का यूज़ कर रहे हो तो और भी अदर बैंक का यूज़ कर रहे हो उसमें भी सेम ऐसा ही ऑप्शन मिलेंगे। एटीएम विड्रॉल, ऑनलाइन और यहाँ पे मर्चेंट और कॉन्टैक्ट लेस, ये सब इंटरनेशनल यहाँ पे आप देख सकते हो। इंटरनेशनल पेमेंट हमारा डिसेबल्ड है, इसको आपको एनेबल करना होगा। दूसरा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो डोमेस्टिक पेमेंट, यहाँ पे ये मेरा एनेबल्ड है। ये सब लिमिट जो आपको एनेबल कर लेने हैं और यहाँ पे तभी जाके दोस्तों आपका जो है ये कंफर्म हो पाएगा RDP क्रिएट करना। तो इसको जो सेव कर देना आपको और ये सेव करने के बाद गाइस आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और ये प्रॉब्लम आपका फिक्स हो जाएगा।
तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ, यहाँ पर दोस्तों आपके सामने ये न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, चलिए वो चीज मैं आपको बताता हूँ। सारा का सारा खेल जो दोस्तों यहीं से आपको करना है। जस्ट तो वर्चुअल मशीन क्रिएट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आप क्रिएट रिसोर्स पे क्लिक करके भी बना सकते हो, वर्चुअल मशीन पे क्लिक करके भी आप बना सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो क्रिएट का ऑप्शन आ रहा है और आपको इस क्रिएट बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हो आपको एज्योर वर्चुअल मशीन में आपको क्लिक करना है। देख सकते हो यहाँ पर पेज लोडिंग हो रहा है हमारा। नेक्स्ट यहाँ पर आपको क्या करना है, चलिए सब कुछ यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए देखना, अगर आपका थोड़ा भी वीडियो स्किप किया तो आपका जो है मिस्टेक हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो
सब्सक्रिप्शन देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पर फ्री ट्रायल का है। अगर तो आपके पास कोई पेड वाला होता तो वो भी यहाँ पे शो होता। उसके बाद दोस्तों नीचे आप देख सकते हो दूसरा ऑप्शन शो हो रहा है रिसोर्स ग्रुप। जैसे तो रिसोर्स ग्रुप में आपको क्या डालना है ये चीज आप सोच रहे होंगे। अगर आपके पास कोई रिसोर्स ग्रुप होगा तो ऑलरेडी वो यहाँ पर शो होगा, लेकिन आपके पास नहीं है तो क्रिएट न्यू पे आपको क्लिक करना है। क्रिएट न्यू पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ पर आपको अपने रिसोर्स ग्रुप पर नाम डाल देना है। विदाउट एनी स्पेस के आपको नाम डालना है। ये मैंने यहाँ पर डाल रखा है टेक्नो एम आर, इसे मैं सबमिट करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो है सबमिट करने पर जो हमारा ये अवेलेबल है तो यहाँ पर डन लिखा आ जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आता है इंटेंस डिटेल। इंटेंस डिटेल में तो आपको वर्चुअल मशीन का नेम डालना है। मशीन का नाम हमने डाल दिया। मशीन में तो आपको अपने वर्चुअल मशीन का नाम दे देना है विदाउट एनी स्पेस के यहाँ पर आपको नाम डालना होगा। अगर आपका नाम अवेलेबल होगा तो राइट साइड में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रीन टिक हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों रीजन में सेलेक्ट करना है। जब तो रीजन आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो यूएस का जो RDP क्रिएट करना चाहता हूँ तो आप चाहे तो यहाँ पर U S E S U S east U S select करके भी अपना RDP क्रिएट कर सकते हो। अवेलेबिलिटी जोन में दोस्तों आप जो है यहाँ पर जोन आप जोन फर्स्ट रख सकते हो या फिर आप जोन फर्स्ट ही रहने देना। और उसके बाद तो नीचे आना है आपको। नीचे आने के बाद तो सिक्योरिटी टैब में आपको देख सकते हो यहाँ पर लिखा है ट्रस्टेड लॉन्च वर्चुअल मशीन में दोस्तों यहाँ आपको स्टैंडर्ड करना है। जिसको स्टैंडर्ड मैंने इसे कर दिया। स्टैंडर्ड करने के बाद दोस्तों आपको नीचे दिख रहा है इमेज, इमेज साइज में तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और तो इमेज साइज में यहाँ पर विंडोज सर्वर 2022 डेटा सेंटर एजुकेशन हॉट पोस्ट ये वाला जो आपको क्लिक करना है। ये क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको वी एम आर क्वेंचर में दोस्तों आपको कुछ भी यहाँ पर छेड़खानी नहीं करना है, इसे यूं ही रहने देना है। रन विद एज्योर स्पोर्ट ये भी आपको यूं एज it is रहने देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो साइज, जब यहाँ पे जो हमारा क्रॉस का साइन आ रहा है यानी कि दोस्तों स्टैंडर्ड में जो हम सोलह जीबी मेमोरी का और चार सीपीयू कोर का जो हम RDP क्रिएट कर रहे हैं वो अवेलेबल नहीं है ये वाला इमेज। दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना होगा, जो आपने कंट्री सेलेक्ट किया है और जोन सेलेक्ट किया है उसे चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। दोस्तों यहाँ जो मैं ईस्ट यूएस टू में जो है सेलेक्ट करता हूँ और इसके बाद तो जोन जो है यहाँ पर मैं देख सकते हो, जोन देख सकते हो यहाँ पर साइज स्टैंडर्ड में चार सीबी कोर सोलह जीबी रैम और इसका जो मंथली कॉस्ट है दस हजार चार सौ चौंतीस रुपये पड़ेगा। लेकिन दोस्तों आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, समथिंग तेरह हजार का क्रेडिट यहाँ पर आपको फ्री में मिल रहा है और इसका मंथली चार्ज है दस हजार। तो ये वाला साइज हमारे लिए परफेक्ट है, तो ये आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। चाहे तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर कम चार्ज वाला सेलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर देख सकते हो ये अवेलेबल है। यहाँ आप सी ऑन पे क्लिक करके तो आप अपने हिसाब से यहाँ कोई भी साइज सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको सीपीयू कोर मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो चार सीपीयू कोर और रैम आपका देख सकते हो यहाँ पर चौदह जीबी सोलह जीबी रैम तक यहाँ पर अवेलेबल है। डेटा डिस्क आप सेलेक्ट कर सकते हो और आप सब कुछ यहाँ पर अपने हिसाब से आप कस्टमाइज कर सकते हो। चलिए हमने जो सेट किया है उसे ही रहने देंगे। यहाँ पर देख सकते हो स्टैंडर्ड आपको साइज सेलेक्ट करना है। स्टैंडर्ड दोस्तों सिक्योरिटी टाइम में हमारा स्टैंडर्ड है तो स्टैंडर्ड साइज हमारा ये आ चुका है यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यूजर नेम डालना है। जिस तो यूजर नेम आपको याद रखना है, साइड में आपको नोट करके रख लेना है।
क्योंकि दोस्तों जब आप अपना RDP लॉगिन करोगे तो यही यूजर नेम आपको वहां पे डालना होगा। यूजर नेम देख सकते हैं यहाँ पर मैंने डाल दिया है, जो कि यूजर नेम आपका देख सकते हो तीनों यहाँ पर राइट साइड में टिक हो चुका है, ग्रीन टिक ग्रीन टिक हो गया, यानी कि हमारा जो यूजर नेम है वो अवेलेबल है। उसके बाद दोस्तों आपको ये पासवर्ड सेलेक्ट करना है। दोस्तों ये पासवर्ड भी आपको जो याद रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये पासवर्ड आपको RDP लॉगिन करते टाइम पूछा जाएगा। तो ये पासवर्ड जो है यहाँ पर मैं फिल कर लेता हूँ। पासवर्ड कंफर्म करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखते हो पासवर्ड हमारा कंफर्म हो गया है। उसके बाद उसको नीचे आना है, पब्लिक इंक्लूडेड पोर्ट में दोस्तों आपको इसे अलाउ सेलेक्टेड पोर्ट ही रहने देना है। और पोर्ट में जैसे सेलेक्टेड इनबाउंड पोर्ट में आपको RDP के अलावा दोस्तों यहाँ पर आप एच टी टी पी एस और दोस्तों इसके अलावा आपको एच टी टी पी ये तीनों सेलेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे तो आपको नीचे नेक्स्ट डिस्क में आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपके सामने देख सकते हो ओएस डिस्क, ओएस डिस्क टाइप में दोस्तों आपका प्रीमियम, दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो प्रीमियम एसएसडी लोकली और रेडोरेंट और स्टोरेज। जी तो यहाँ पर आपको मैं सजेस्ट करूंगा आपका फ्री ट्रायल है तो आप प्रीमियम वाला ही सेलेक्ट करो। आप स्टैंडर्ड वाला सेलेक्ट करोगे दोस्तों इसका चार्ज थोड़ा कम लगेगा और एच एच डी वाला सेलेक्ट करो इसका और भी चार्ज कम लगेगा। लेकिन दोस्तों परफॉर्मेंस आपको चाहिए तो आप जो है प्रीमियम वाला एस एस डी सेलेक्ट करिए। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको देख सकते हैं यहाँ पर डिलीट विद वी एम, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। की मैनेजमेंट में आपको दोस्तों प्लेटफॉर्म मैनेज की में आपको सिर्फ यही रहने देना है, यहाँ पर भी आपको कोई जो कुछ छेड़खानी नहीं करनी है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको नेक्स्ट बटन में यहाँ पर आपको मिल जाएगा नेटवर्किंग। दोस्तों नेटवर्किंग में जैसे आप क्लिक करो तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट सारे चीजें यहाँ पर ये उठा लेगा। तो बाय डिफॉल्ट जो चीज यहाँ पर शो हो रहे हैं वही हमको रहने देना देना है। इसके बाद तो आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद दोस्तों हमको नेक्स्ट आपको करना है मैनेजमेंट। जैसे आप दोस्तों मैनेजमेंट में क्लिक कर दो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने न्यू विंडो ओपन होगा और यहाँ पर अपने हिसाब से अपना RDP का कस्टमाइजेशन कर सकते हो। तो यहाँ पर भी दोस्तों मैं आपको कुछ यहाँ पर आपको करना नहीं है, सिंपल से दोस्तों आपको क्या करना है, नेक्स्ट में आपको मॉनिटरिंग में क्लिक करना है। या मॉनिटरिंग में क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, तो नीचे आपको यहाँ एडवांस में क्लिक करना है। एडवांस में दोस्तों आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन होंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी ऑप्शन को छेड़खानी नहीं करना है। नेक्स्ट आपको टैग्स में जाना है, टैग जो रिव्यू और क्रिएट पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर अभी देखते हैं, देख सकते हो यहाँ पर वैलिडेशन पास लिखा आ चुका है। दोस्तों हमने जो RDP क्रिएट किया है वो पास हो चुका है। जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आपका पूरा चार्ट आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर सब्सक्रिप्शन जो आपका फ्री ट्रायल है जो कि हम ले रहे हैं। रिसोर्सेज ग्रुप में आप देख सकते हो जो कि मैंने नाम दिया था टेक्नो मशीन का जो नाम है हमारा TECHNICAL RAJESH। रीजन जो हमने सेलेक्ट किया है ईस्ट यूएस टू। कॉर्नर में यहाँ पर आपको क्रिएट बटन का एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपल से दोस्तों आपको क्रिएट बटन में क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्रिएट बटन में क्लिक करोगे जो, जो हमारा जो मशीन है वो बनकर रेडी हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेना, ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने देते हैं। उसके बाद आपको बताते हैं कैसे आपको क्या करना है। पर आप देख सकते हो समथिंग प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर देखते हो your development is complete. Resource पर क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पर जो आपका RDP जो क्रिएट किया था आपने वो यहाँ पर शो हो जाएगा।
चल तो आप यहाँ पे वेट के लिए थोड़ा यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हो जो पब्लिक आईपी और आपका जो सारा डिटेल है वर्चुअल मशीन का देख सकते हो। जो मेरा कंप्यूटर का नेम है वो TECHNICAL RAJESH, जो कि मैंने आपके सामने दिया था। ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा था विंडोज सर्वर 2022 का। तो इसका जो हमारा आईपी क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा आईपी है यानी कि RDP का जो पब्लिक आईपी है दोस्तों बीस पचहत्तर बावन दस, ये हमारा RDP का आईपी है। और यूजर नेम और पासवर्ड हमने दोस्तों पीछे सेट किए थे। यहाँ पर आप देखते हो चार सीबी फोर है हमारे RDP का और सोलह जीबी रैम है। दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जो RDP क्रिएट हो चुका है। इस तरह से दोस्तों आपको RDP क्रिएट करना है। चलिए जो आईपी है मैं उसे कॉपी कर लेता हूँ।